Hi guys, welcome back to our channel. तो कैसे हैं आप सब?
आज रेसिपी में हम बनाने वाले हैं आलू और palak ki sabji, जो बहुत ही यमी होती है और ख़ासकर सर्दियों में फेवरेट होती है सभी की। तो चलिए हम इसको बनाना शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर लिया है एक किलो पालक, जिसको मैंने अच्छे धुल के बारीक बारीक कट करके साइड में रख लिया है। आपको इसको बहुत ही अच्छे साफ़ करना है, धुलना है और फिर इसको कट करना है। क्योंकि हम बना रहे हैं Palak Aloo, तो उसमें आलू होना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर मैंने तीन से चार आलू लिए हैं, जिसको मैंने मोटी मोटी शेप में कट किया है चकोर आकार में। तो आपको बिल्कुल ऐसे ही करना है। इसी के साथ मैंने यहाँ पर लिया है एक बड़ा प्याज, एक बड़ा टमाटर, थोड़ी सी हरी मिर्च तीन से चार, थोड़ा सा लहसुन और थोड़ा सा अदरक। इन सबको मैंने यहाँ पे पतला पतला बारीक बारीक कट करके एक प्लेट में रख लिया है। अब हम लेंगे कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे हम रिफाइंड या तेल, जो भी आप यूज करते होंगे घर में। और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे तीन से चार लाल मिर्च, साबुत लाल मिर्च, थोड़ा सा तेज़पात। और यहाँ पर हमने क्या किया था, पहले से हमने अदरक और लहसुन को बारीक बारीक कट करके रख लिया था, तो अब वो हमें इसमें डालना है। तो यहाँ पर मैंने अदरक डाल दिया है, लहसुन भी डालना है ऐसे ही। और यहाँ पर जो गैस की फ्लेम है आपको लो ही रखनी है, क्योंकि लो फ्लेम पर ये बहुत अच्छे से पक जाता है। और आप देख सकते हैं जो हमारा लहसुन है वो हल्का हल्का ब्राउन होना शुरू भी हो चुका है। हमें ज़्यादा इसको बिल्कुल भी नहीं पकाना है, मतलब कि काला काला नहीं रखना है। जब ये हल्का सा ब्राउनिश हो जाएगा, पहले मैं इसको होने देती हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ब्राउनिश हो चुका है। हमने डाला है इसमें जीरा। तो यहाँ पर अब क्या होगा ना, जीरा और लहसुन ये एक साथ एकदम भुन जाएंगे ब्राउन ब्राउन। तो यहाँ पर आपको अच्छे से बिल्कुल पकाना है जीरा वीरा को, जो भी हमने डाला है इसमें जीरा लहसुन। आप देख सकते हैं कि बिल्कुल ब्राउन हो चुका है। इसके बाद हमने डाला है इसमें कटा हुआ आलू। जैसे कि मैंने बताया था कि मैंने पहले आलू को कट करके रखा हुआ था, तो सारे आलू हम इसमें डाल देंगे। यहाँ पर आपको आलू को अच्छे से कट करना है और अच्छे धुलना है। तो यहाँ पर मैंने सारे आलू इसमें डाल दिए हैं। अब हम क्या करेंगे, आलू को इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे मसाले में, जो भी हमने ये फ्राई किया था। तो यहाँ पर सारे आलू को फ्राई करके अब हम इसको ढक के रख देंगे। पहले मैं इसको चला लेती हूँ अच्छे से, ताकि जो तेल है वो सारे आलू में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पर सारे आलू मैंने इसमें मिक्स कर दिए हैं तेल में। अब हम चलो इसको ढक देते हैं पाँच से सात मिनट के लिए लो फ्लेम पर। तो यहाँ पर जब आप इसको पाँच से सात मिनट के बाद चेक करेंगे तो जो हमारे आलू है कुछ इस तरीके से दिखाई देंगे गाइस। अब हमें क्या करना है, हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, क्योंकि नमक से जल्दी गल जाते हैं आलू।
तो यहाँ पर हम इसमें नमक डाल देंगे। अब हम क्या करेंगे, नमक डालने के बाद हम इसको चलाएंगे अच्छे से, ताकि जो नमक है वो आलू में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते देख सकते हैं गाइस, जो आलू में नमक है वो अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है। तो यस, अब हम इसको फिर से ढक देंगे गाइस, एक दो मिनट के लिए ही, ज़्यादा नहीं ढकना है। जब आप इसको दो से तीन के दो से तीन मिनट बाद चेक करेंगे तो जो आलू है कुछ इस तरीके से दिखाई देंगे। आपको यहाँ पर एक बात ध्यान देनी है गाइस, आलू जब आप फ्राई करेंगे ना, आलू को आपको बिल्कुल भी नहीं गलाना है, एक हल्का सा कच्चापन रखना है, क्योंकि ये क्या होगा ना उसके साथ भी गलेगा पालक के साथ। तो हल्का सा कच्चापन रखने के बाद हम डाल देंगे इसमें ऊपर से कटा हुआ टमाटर, कटा हुआ हरी मिर्च और कटा हुआ प्याज। तो यहाँ पर हमने सारे जितने भी हमने यहाँ पे मसाले कट करके रखे हुए थे तो यहाँ पे मैंने डाले ऊपर से। अब हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे मसाले, जिसमें मैंने डाल लिया हल्दी, एक चम्मच हल्दी। इसी के साथ मैंने यहाँ पर डाला है इसमें एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अब हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पर सारे मसाले आपको इसमें अच्छे से मिक्स करने हैं आलू में। तो ये सब देख सकते हैं। अब हम इसको ढक के रख देंगे पाँच से सात मिनट के लिए लो फ्लेम पर। पाँच से सात मिनट हो चुके हैं गाइस, आप देख सकते हैं जो हमारे आलू है बहुत अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। मैं आपको दिखाती हूँ एक आलू कट करके। तो यस, तो अब इसमें पालक डालने का टाइम आ चुका है। तो चलिए मैं इसमें पालक डाल देती हूँ जो मैंने पहले से कट करके रखा हुआ है। तो आपको यहाँ पर सारा पालक इसमें डाल देना है गाइस। पालक को भी आपको बहुत अच्छे पहले धुलना है, साफ़ करना है, उसके बाद इसको कट करना है, तभी आपको यूज़ करना है पालक। तो यहाँ पर सारा पालक हम डाल देंगे इसमें। तो यहाँ पर मैंने सारा पालक इसमें डाल दिया है। अभी आपको पालक ना बहुत ज़्यादा दिख रहा होगा, लेकिन नहीं, जब ये बन जाता है बहुत ही कम हो जाएगा ये, तो इसलिए हम पालक को थोड़ा एक्स्ट्रा ही रखते हैं। तो यहाँ पर सारा पालक डालने के बाद अब हम इसमें ऊपर से डालेंगे Garam masala. तो चलिए मैं Garam masala भी इसमें डाल देती हूँ। Garam masala हम यहाँ पर थोड़ा सा एक्स्ट्रा डालेंगे चटपटा करने के लिए। तो यहाँ पर हम डाल देते हैं इसमें Garam masala ऊपर से। अब हम इसको ऐसे ढक के छोड़ देंगे पाँच से दस मिनट के लिए। तो यहाँ पर मैंने इस पर ढक्कन लगा दिया है। अब हम इसको पाँच से दस मिनट के बाद चेक करेंगे। तो पाँच से दस मिनट हो चुकी है। आप देख सकते हैं जो हमारा पालक है कितना ही सॉफ्ट हो चुका है। मैं आपको एक बार चला के दिखाती हूँ। तो यहाँ पर हमने इस पे चमचे चला दिया है गाइस। आप देख सकते हैं जो आलू है कितने अच्छे तरीके से फ्राई हो चुके हैं और जो हमारा पालक है वो भी कितने अच्छे से गल चुका है। मैंने बोला था ना कि ये बनने के बाद बहुत ही कम हो जाता है। मैं आपको इसलिए बता रही हूँ कि अगर आपको अपने घर में ज़्यादा बनाना हो तो आपको पालक थोड़ा एक्स्ट्रा ही रखना पड़ेगा, तभी इसकी क्वांटिटी अच्छी निकल के आती है। तो यहाँ पर ऑलमोस्ट जो हमारा आलू पालक है गाइस बनकर रेडी हो चुका है।
तो चलिए मैं आपको इसका फाइनल लुक दिखा देती हूँ। मैं बंद कर देती हूँ गैस। तो यहाँ पर हमारा आलू पालक बनकर रेडी हो चुका है गैस। होप आपको रेसिपी अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर देना। और मैं जल्दी ही मिलूँगी नई वीडियो के साथ।